हेलो प्रिय विद्यार्थियों, साथियों, सफलता की चाह रखने वाली ऊर्जावान और महत्वाकांक्षी आप सभी युवा साथियों का मैं रघुवीर SEJU आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल scienceeverything के माध्यम से आपका हार्दिक स्वागत अभिनंदन करता हूं। आज अपन परीक्षाओं के अंदर विभिन्न प्रकार की जो प्रतियोगी परीक्षा है उनके अंदर बहुत बढ़ चढ़ के एक टॉपिक पूछा जाता है विटामिन, और इसी विटामिन टॉपिक के ऊपर आज की क्लास में अपन चर्चा करने वाले हैं। तो टॉपिक पे चर्चा करते हैं। आज अपने पास में विटामिन है और विटामिन के अंदर पहला अपने पास में प्रश्न रहता है, विटामिनों के अंदर पहला प्रश्न, और विटामिनों में अपने पास में पहला प्रश्न है, पहला प्रश्न विटामिन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो विटामिन शब्द के ऊपर बात करें तो इस शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग है साथियों वो कोलिकर फंक ने किया था। साइंटिस्ट का नाम आता है कोलिकर फंक। तो कोलिकर फंक नामक वैज्ञानिक थे जिन्होंने सबसे पहले सन 1911 में इस विटामिन शब्द का प्रयोग किया था। सेकंड यहाँ पे वर्ड आ रहा है कि विटामिनों को विलेयता के आधार पर कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है। तो मैं बता दूं कि विटामिन को घुलनशीलता के आधार पर दो प्रकार से, एक तो जल में घुलनशीलता के आधार पर और दूसरा वसा में घुलनशीलता के आधार पर, इनको दो प्रकार से इनको विभाजित किया जाता है। जल में जो घुलनशील विटामिन आती है उसमें एक विटामिन आता है बी और दूसरा विटामिन आता है सी। विटामिन बी जो आता है, ये विटामिन बी का रासायनिक नाम सर्वोपरि जो नाम पूछा जाता है वो थायमिन नाम आता है, और विटामिन सी का रासायनिक नाम आता है एस्कॉर्बिक एसिड। तो ये इसके अंदर कुछ टर्म्स पूछे जाते हैं। इनके बाद में नेक्स्ट अपन अगर बात करें तो वसा में घुलनशील विटामिन, और वसा में घुलनशील विटामिन्स के ऊपर बात करें तो वसा में घुलनशील जो विटामिन आते हैं उसमें कुछ विटामिन्स के नाम आते हैं, जिसके अंदर मुख्य रूप से जो नाम रहते हैं साथियों वो नाम यहाँ पे रहते हैं वसा के अंदर। और वसा में जो नाम आते हैं उसमें चार नाम आते हैं वसा के अंदर। एक आता है विटामिन ए, उसके बाद में विटामिन आता है डी, विटामिन ई और उसके साथ में विटामिन के। ये जो ए डी ई के नाम आता है ये सारे के सारे विटामिन वसा के अंदर घुलनशील होते हैं। तो वसा में घुलनशील और जल में घुलनशील, इस प्रकार से इनका पूरा का पूरा वर्गीकरण पूछा जाता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थ्री पे दे रखा है विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है। तो विटामिन ए का रासायनिक नाम क्वेश्चन नंबर थ्री के अंदर पूछा गया है। और विटामिन ए का जो रासायनिक नाम है, सिंपल इसका जो नाम आता है वो नाम आता है रेटिनॉल। सिंपल इसका रासायनिक नाम आता है रेटिनॉल, लेकिन इसके साथ में और इसका नाम आता है जिसको एक्सिरोफाइटोल के नाम से जानते हैं। इसका दूसरा नाम आता है एक्सिरोफाइटोल। तो दूसरा इसका रासायनिक नाम आता है एक्सिरोफाइटोल। तो एक्सिरोफाइटोल के नाम से भी जानते हैं।
नेक्स्ट अपने पास में प्रश्न है चार नंबर पे, और चार नंबर पे प्रश्न अपने पास में है, चार नंबर पे जिस पे लिखा हुआ है विटामिन ए का अणुसूत्र क्या होता है। तो विटामिन ए के अणुसूत्र पे पूछा गया है, और विटामिन ए का जो अणुसूत्र रहता है साथियों, विटामिन ए का, विटामिन ए का अणुसूत्र अपने पास में है C twenty H twenty nine O H, ये इसका अणुसूत्र रहता है। अगला प्रश्न अपने पास में पाँच नंबर पे है, विटामिन बी जल में घुलनशील विटामिनों का समूह है जिसमें कितने विटामिन पाए जाते हैं। तो इसमें टोटल ग्यारह विटामिन पाए जाते हैं जिसको विटामिन बी के अंदर शामिल करते हैं, जिसमें विटामिन बी वन भी शामिल होता है, विटामिन बी टू भी शामिल होता है, बी थ्री भी शामिल होता है, उसके बाद में विटामिन बी फाइव शामिल होता है, बी सिक्स भी शामिल होता है, बी सेवन भी शामिल होता है, बी नाइन भी शामिल होता है, बी ट्वेल्व भी शामिल होता है। तो इस प्रकार से कुछ सामान्य विटामिन है जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, लेकिन इसमें टोटल विटामिन ग्यारह प्रकार के पाए जाते हैं। इस विटामिन सेवन को बायोटिन के नाम से भी जाना जाता है। तो ये परीक्षाओं के अंदर कुछ पॉइंट्स आते हैं। तो इनमें टोटल जो रहते हैं उसमें यहाँ पे ऊपर की तरफ चार और नीचे की तरफ चार, ये टोटल आठ सर्वाधिक मात्रा में परीक्षाओं के अंदर पूछे जाते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं इसके अंदर, तो अपन नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। और क्वेश्चन नंबर सिक्स में पूछा है विटामिन बी वन का रासायनिक नाम और इससे होने वाला रोग। तो विटामिन बी वन की कमी से रोग हो जाता है थायमिन, और थायमिन की कमी से रोग हो जाता है बेरी बेरी। बेरी बेरी व्यक्ति में जब रोग हो जाता है उसके शरीर में जो मांसपेशियां रहती है, मांसपेशियां, ये मांसपेशियां और उसके साथ में तंत्रिकाएं वर्क करना बंद कर देती है। हाथ पैर के अंदर बहुत ज़्यादा टायर्डनेस, थकान आनी स्टार्ट हो जाती है। तो ये सारी की सारी विटामिन बी वन के कारण है, जिसको अपन थायमिन के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न साथियों अपने पास में रहता है क्वेश्चन नंबर सेवन है, और क्वेश्चन नंबर सेवन अपने पास पूछा जाता है कि किस विटामिन में कोबाल्ट धातु उपस्थित होती है। कोबाल्ट धातु के बारे में पूछे तो ये विटामिन बी बारह आता है, और बी बारह का जो रासायनिक नाम पूछा जाता है वो रासायनिक नाम होता है साइनोकोबालामिन। इस प्रकार से इसका रासायनिक नाम होता है सायनो, सायनो कोबाल एमिन के नाम से पूछा जाता है। तो इसका रासायनिक नाम रहता है जिसको अपन साइनोकोबालामिन कहते हैं। तो साइनोकोबालामिन ये विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम रहता है साइनोकोबालामिन। तो इस प्रकार से भी कुछ पॉइंट्स इनके अंदर पूछे जाते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट अपन बात करें तो क्वेश्चन नंबर एट आ रहा है। क्वेश्चन नंबर एट है वह विटामिन जो लाल रक्त कणिकाओं की परिपक्वता के लिए आवश्यक होता है और संश्लेषण भी करता है साथ में, तो वो भी विटामिन बी बारह होता है, क्योंकि विटामिन बी बारह की कमी से रोग हो जाता है जिसको अपन एनीमिया कहते हैं। तो यहाँ पर एनीमिया रोग हो जाता है विटामिन बी बारह की कमी से।
और उस एनीमिया की कमी के कारण मानव शरीर में लोह तत्व की भी कमी हो जाती है। तो कुल मिलाकर के लाल रक्त कणिकाओं को परिपक्वता देने का कार्य विटामिन बी बारह करता है। अगला प्रश्न नाइन नंबर पे अपने पास में है और नाइन नंबर पे प्रश्न है अपने पास में विटामिन बी बारह का रासायनिक नाम। तो यहाँ पे रासायनिक नाम आता है साइनोकोबालामिन, तो ये इसका रासायनिक नाम आता है। नेक्स्ट अपन बात करते हैं यहाँ पर विटामिन क्वेश्चन नंबर दस के ऊपर, और क्वेश्चन नंबर दस पे पूछा है मानव शरीर में किस विटामिन की कमी से बेरी बेरी रोग हो जाता है। पहले भी अपन चर्चा कर चुके हैं, ये सीधा नाम आता है विटामिन बी बी, जिसमें बी वन रासायनिक नाम आता है। विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम क्या है, ऐसा प्रश्न फिर पूछते हैं। तो विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम जो आता है साथियों वो रहता है यहाँ पर पायरिडॉक्सिन, विटामिन बी सिक्स का नाम है। क्वेश्चन नंबर बारह है, किस विटामिन की कमी से शरीर में पेलेग्रा रोग हो जाता है। तो ये पेलेग्रा रोग होता है विटामिन बी थ्री की कमी से और इसका रासायनिक नाम आता है नियासिन। नियासिन इस विटामिन का रासायनिक नाम है नियासिन और इसकी कमी से रोग हो जाता है पेलेग्रा। अगला क्वेश्चन अपने पास में रहता है थर्टीन नंबर पे क्वेश्चन है, तेरह नंबर पे क्वेश्चन, और तेरह नंबर क्वेश्चन है विटामिन बी टू का रासायनिक नाम। तो रासायनिक नाम साथियों रहता है राइबोफ्लेविन और इसकी कमी से जो रोग होता है उसको राइबोफ्लेविनोसिस के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौदह है और चौदह नंबर है विटामिन बी थ्री और बी सेवन के रासायनिक नाम। तो बी थ्री का रासायनिक नाम है नियासिन और विटामिन बी सेवन का रासायनिक नाम आता है बायोटीन, या फिर इसी बी सेवन को विटामिन एच के नाम से भी जाना जाता है। ये परीक्षा में बहुत पूछा जाता है विटामिन एच क्या है, तो vitamin H vitamin B seven का दूसरा नाम है। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन नंबर है पंद्रह, वह विटामिन जो पायरुविक अम्ल या पायरुवेट को ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल या जिसको अपन ओ ए ए के नाम से जानते हैं, तो ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में रूपांतरित करता है, वो भी यहाँ पर विटामिन बी सेवन रहता है या फिर विटामिन बी सात को विटामिन एच के नाम से भी जानते हैं। तो ये इसके अंदर पॉइंट्स रहते हैं। नेक्स्ट अपन बात करते हैं साथियों, अगला अपने पास में पॉइंट्स आता है क्वेश्चन नंबर सोलह के अंदर, और क्वेश्चन नंबर सोलह है विटामिन सी का रासायनिक नाम। तो विटामिन सी का रासायनिक नाम है आंवला, और विटामिन सी आंवला और इसका रासायनिक नाम अगर बात करें तो ये एस्कॉर्बिक एसिड के रूप में रहता है, एस्कॉर्बिक एसिड। तो ये एस्कॉर्बिक एसिड यहाँ पे शामिल किया जाता है। अगला प्रश्न अपने पास में है क्वेश्चन नंबर सत्रह पे बात करते हैं। तो सत्रह नंबर है विटामिन सी का रासायनिक नाम सी सिक्स है, एच एट है, ओ सिक्स है और इसकी कमी से रोग हो जाता है स्कर्वी। और इसके साथ में हड्डियों को मजबूती प्रदान करने में जो सहायक विटामिन है वो विटामिन डी होता है और इसके साथ में कैल्शियम होता है जो सी ए टू प्लस के रूप में पाया जाता है। ये भी मानव शरीर में हड्डियों को मजबूती देने का काम करता है।
नेक्स्ट अपन बात करें तो विटामिन डी का जो रासायनिक नाम रहता है साथियों, वो रासायनिक नाम है कैल्सीफेरॉल। और इसकी कमी से छोटे बच्चों में रोग हो जाता है रिकेट्स। रिकेट्स रोग के कारण हड्डियाँ, जो सीधी हड्डियाँ होती है, वो हड्डियाँ थोड़ी सी मुड़ जाती है। और इसकी कमी से बूढ़े व्यक्तियों में या प्रौढ़ व्यक्तियों में जो रोग होता है, उस प्रौढ़ व्यक्तियों में होने वाले रोग को अपन ओस्टियोमेलेशिया कहते हैं, जिसके कारण हड्डियाँ थोड़ी सी कोमल हो जाती है। तो हड्डियाँ जब कोमल हो जाती है तो उस रोग को अपन ओस्टियोमेलेशिया के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन अपने पास में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आता है कि विटामिन जो गर्भ में पल रहे बच्चे के स्वास्थ्य के लिए बहुत शानदार होता है, तो वो विटामिन भी यहाँ पर विटामिन डी रहता है। नेक्स्ट अपने पास में क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, सूखा रोग कौन से रोग को कहते हैं? तो ये भी अपने पास में आंसर रहता है रिकेट्स रोग है। रिकेट्स को सूखा रोग के नाम से भी जानते हैं। अगला क्वेश्चन अपने पास में ट्वेंटी फाइव है, सूर्य की किरणें त्वचा में उपस्थित कौन से विटामिन के लिए आवश्यक होती है? तो वो विटामिन डी है जो सूर्य के प्रकाश से मिलता है और यहाँ पे परिवर्तित करने का जो कार्य करती है वो अर्गेस्टोस्टेरोल होती है, जिसको विटामिन डी चेंज करने का कार्य करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं विटामिन के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 26 पे चलती है, किस विटामिन की कमी से मानव शरीर में ब्यूटी या फिर मानव शरीर में सुंदरता नष्ट हो जाती है? तो वो विटामिन ई रहता है और इसका रासायनिक नाम है टोकोफेरोल। टोकोफेरोल रहता है जो विटामिन ई का रासायनिक नाम है और इसको मानव शरीर के अंदर ब्यूटी हार्मोन के नाम से भी जाना जाता है। शरीर में जितनी भी सुंदरता रहती है, इस सुंदरता को बनाए रखने का कार्य मानव शरीर में विटामिन ई करता है। अगला अपने पास में क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 27 है, विटामिन ई को प्रजनन विटामिन भी कहती है, ब्यूटी विटामिन के नाम से भी जाना जाता है। और इसके स्रोत कौन-कौन से रहते हैं? तो इसमें गेहूं है, चना है, मटर है, हरी पत्तेदार सब्जियां और मांस, ये सारे के सारे विटामिन ई के स्रोत रहते हैं। अगले पॉइंट्स पे बात करते हैं तो अगला पॉइंट है ट्वेंटी नाइन पे, और ट्वेंटी नाइन पे है किस विटामिन के अभाव से मनुष्य नपुंसक हो जाता है? तो ये भी विटामिन ई है, क्योंकि ई की अगर कमी हो जाती है तो इसके साथ में व्यक्ति बांझ हो जाता है और बांझ हो जाता है व्यक्ति के अंदर जनन क्षमता में कमी आ जाती है। तो बांझ करने का कार्य भी विटामिन ई करता है, इसलिए इसे मानव में नपुंसक विटामिन के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर अपन नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी पे बात करते हैं, तीस पे बात करते हैं। रक्त स्रावित रोधी के रूप में कार्य करता है वो विटामिन के करता है, क्योंकि ये मानव शरीर में रक्त का थक्का निर्मित करता है। ब्लड की जो क्लोटिंग होती है, थक्का जमता है, थक्के के जमने की प्रक्रिया विटामिन के से होती है।
नेक्स्ट इकतीस नंबर पे है, तो इकतीस नंबर में क्वेश्चन आ रहा है कि कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनाता है, ब्लड की क्लोटिंग करता है। तो रक्त का थक्का बनाने का कार्य विटामिन के करता है। अगला अपने पास में प्रश्न है बत्तीस नंबर पे, और बत्तीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि इसका रासायनिक नाम क्या है। तो विटामिन के का जो रासायनिक नाम आता है साथियों, वो इसका रासायनिक नाम आता है फिलोक्विनोन, या फिर इसको फाइलोक्विनोन के नाम से भी जानते हैं, फाइलोक्विनोन के नाम से जानते हैं। ये विटामिन के का रासायनिक नाम रहता है। अगला अपने पास में क्वेश्चन है थर्टी थ्री, और थर्टी थ्री क्वेश्चन कह रहा है कि जल में घुलनशील विटामिन कौन-कौन से होते हैं। जल में घुलनशील दो ही होते हैं साथियों, एक होता है विटामिन बी और दूसरा सी। तो ये बी और सी है, दोनों जल में घुलनशील है, जबकि वसा में घुलनशील चार होते हैं, विटामिन ए, डी, ई और के। ये ए, डी, ई के चारों वसा में घुलनशील होते हैं। और प्रश्न पूछा है कि नेक्स्ट कि कौन से विटामिन में नाइट्रोजन पाया जाता है। नाइट्रोजन की उपस्थिति की बात करें साथियों तो विटामिन बी में पाया जाता है। विटामिन बी के जितने भी इसमें घटक पाए जाते हैं, सभी घटकों के अंदर विटामिन के अंदर नाइट्रोजन पाया जाता है। तो नाइट्रोजन की उपस्थिति विटामिन बी में रहती है। नेक्स्ट अपन देखते हैं यहाँ पर, तो अगला अपने पास में प्रश्न रहता है, प्रश्न 36 नंबर है, और कौन से समूह के यौगिकों को सहायक आधार कारक या रक्षात्मक पदार्थ कहते हैं। तो रक्षात्मक पदार्थ जो मानव शरीर में है वो अपन विटामिनों को जानते हैं। विटामिन हमेशा शरीर में सहायक आहार कारक होते हैं या रक्षात्मक पदार्थ के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है थर्टी सेवन, और थर्टी सेवन है मानव शरीर में विटामिन ए का भंडारण कहाँ पे होता है। साथियों ये एकमात्र ऐसा विटामिन है जिसका मानव शरीर में भंडारण मानव शरीर के अंदर यकृत में होता है। गोल्डन चावल एक प्रचुरतम स्रोत है और ये भी विटामिन ए का अच्छा स्रोत माना जाता है। नेक्स्ट है कौन सा विटामिन है जो मानव शरीर में प्रतिरक्षा देने का कार्य करता है, इम्यून सिस्टम को मजबूती देता है, तो वो भी विटामिन ए रहता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है शुष्काक्षोभ का मनुष्यों में प्रकोप किस विटामिन की कमी से होता है। तो ये भी विटामिन ए रहता है जिसके कारण त्वचा जो है वो सूखने लग जाती है, तो यहाँ पे शुष्किका स्कोप के नाम से जानते हैं। और अगला प्रश्न है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा होता है। तो विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत होता है आंवला, और आंवले के अंदर एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है। इसके अंदर एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड इसके अंदर बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। अगला प्रश्न अपने पास में है बयालीस नंबर फोर्टी टू, और फोर्टी टू कह रहा है कि मछली से प्राप्त होने वाला लीवर कोड तेल, ये लास्ट ईयर Constable में पूछा गया था, किससे समृद्ध होता है? तो ये विटामिन डी से समृद्ध होता है। और विटामिन डी का रासायनिक नाम है अर्गो कैल्सीफेरोल, और इसको विटामिन डी टू के नाम से भी जानते हैं। विटामिन की की के की जो विशिष्ट भूमिका होती है संश्लेषण में, वो प्रोथ्रोम्बिन में होती है, और प्रोथ्रोम्बिन मानव शरीर के अंदर रक्त का थक्का बनाने का कार्य करता है, क्लोटिंग करने का कार्य विटामिन के करता है।
नेक्स्ट अपने पास में इसमें प्रश्न रहता है 45 और 45 कह रहा है कि विटामिनों में से कौन सा रक्त के स्कंदन में कार्य करता है, तो भी इसका आंसर विटामिन के रहेगा। अगला प्रश्न है, विटामिन जो खट्टे फलों में पाया जाता है वो विटामिन सी है, जो आंवले में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। एस्कॉर्बिक एसिड का ये अच्छा स्रोत माना जाता है, तो ये विटामिन सी खट्टे फलों में पाया जाता है। विटामिन ई का संश्लेषण लैंगिक ग्रंथियों के अंदर होता है, लैंगिक ग्रंथियों को परिपक्वता देने का भी कार्य करता है। खसरे के रोग का जो जनक है साथियों वो विषाणु रहता है, खसरा विषाणु के कारण होता है। और निमोनिया जो रोग है, निमोनिया, ये निमोनिया रोग फेफड़ों को प्रभावित करता है। और शरीर के किस अंग की खराबी से मधुमेह रोग होता है, तो ये होता है पेनक्रिया, जिसको अपन अग्नाशय के नाम से भी जानते हैं, अग्नाशय। और अग्नाशय के बीटा कोशिकाओं से, अग्नाशय के अंदर बीटा कोशिकाएं होती है और इन बीटा कोशिकाओं से निकलता है इंसुलिन। और जब इंसुलिन की कमी हो जाती है तो इंसुलिन की कमी होने पर मानव शरीर के अंदर मधुमेह रोग हो जाता है या फिर डायबिटीज रोग हो जाता है। तो इस प्रकार से ये सारे प्रश्न थे, एक एक करके अपन ने यहाँ पर डिस्कशन किए हैं। सो थैंक यू, आप सभी का मोस्ट वेलकम, और फिर मिलते हैं अपन एक अगले वीडियो में। थैंक यू तब तक के लिए।